Hello students, welcome to Prezi Education Online Classes. Students, आज मैं आपको explain करूँगी Reduced C-Slavers of Class 9, Subject Maths. ठीक है students, तो आज हम लोग जो भी आपके topics reduced हुए हैं और जो भी topics आपके exam में आएंगे, वो सब students detail में हम लोग study करेंगे. मुझे मालूम है कि आप यह जानना चाते हैं कि वो कौन से topic is removed हो गए हैं, that means कौन से topic exam में नहीं आएंगे, तो आपको यहाँ पर students सभी तरीकी confusion, सभी तरीकी doubts clear हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हम दोनों चीज़े देखेंगे, कि कौन से topic exam में आएंगे, कि उनसे नहीं वीडियो को धिहान से देखेंगे, screenshot ले सकते हैं, अपने साथ अपनी book लेकर लखिए, pencil लेकर लखिए, और उस पर कट लगाते चाहिए, strengths, now strengths बात करते है, unit 1 number system, number system में strengths, first chapter अता, अपका real number, और मुझे मालूम है, कि यह बहुत interesting subject होता है, strengths, बहुत interesting topic है, strengths, so इसमें से strengths एक breaking news है, यह good news है, कि representation of terminating और non-terminating decimals on the number line, so successive magnification, strengths, आप जैसे आप की question आते थे, 3.765, उनको successive magnification करते थे थे, आप, 3.765 के लिए त्री और को, तो तू पार्ट में दिवाइट के टे ते थे, 3.7, 3.8, और रहे एट के बीच में लेक्ते ते, पिर अगें उनको split करते थे तो स्ट्रेंट्स आप उनको नंबर लाइन पर सवरी के सथी प्रजट करके दिखाते हैं तो स्ट्रेंट्स अब आपका वादा टॉपिक अपके एक्जाम से अब आपके एक्जाम में नहीं आएंगे के लिए स्ट्रेंट्स समझ आ गया ना बात करते हैं स्ट्रेंट्स यूनिक्ट सेकेंड अलजेब्रा Strengths Algebra में आपका First Chapter आता है Polynomials और मैंने Strengths आपको Polynomials की बहुत सारी वीडियोज शेयर की हुई है Important Questions जो एक्जाम में आएंगे Strengths वो भी जो New Pattern पर बेस्ट है वो सब अपडेट हो चुके है Strengths MCQs के Question जो आपके एक्जाम में आएंगे Last 10 Years में आ चुके हैं और जो New Exam में New Pattern पर बेस्ट है वो सब आपके इस चैनल पर अवेलेबल है Strengths वहां से आप देख सकते हैं तो Polynomial में Strengths ये सभी Topic आपके आने वाले है अब आपके कौन से Topic नहीं आएंगे Strengths जो Topic नहीं आएंगे वो है Remender Theorem का Strengths प्रूफ है और जब Question करते थे थे Remender Theorem के की स्टेट कीजिए कि ये Remender Theorem है with Example Strengths तो वहाला Question आपके अब एग्जाम में नहीं आएगा Strengths That means कोई भी Question आपको स्टेट करने के लिए नहीं आएगा And Strengths Statement and Proof of the Factor Theorem वो भी आपके एग्जाम से Remove कर दी गई Strengths अब आपको कोई Proof of the Factor Theorem का नहीं करना है Now Second Topic Strengths आपका जो Polynomial का होता है Factorization of Polynomials ठीक है तो Strengths उसमें आपकी Identity यूज होती है कुछ वो सब हैं तो ये वाली जो Identities आपके इस अपके एग्जाम में आएंगी But Strengths ये वाली जो Identity है ये आपके एग्जाम से Reduce कर दी गई है तो अगर आप आपके एक्साइज आती है Strengths 3G उसमें इसे यूनिट पर बेस्ट आपकी Identity बेस्ट कॉश्चन है तो Strengths उसपे तो आप कट कर दीजिए क्योंकि वापके एग्जाम में आप नहीं आएगी Clear Strengths समझ गए आप Strengths आप इनके screenshot भी ले सकते हैं यह आपके लिए बहुत ज़्यादा helpful होगा ठीके Now Strengths बात करते हैं हम Second Chapter की Second Chapter आपका आता है Strengths Algebra में Linear Equation in 2 Variables Strengths यह Complete Chapter आपके Study करना है आपको CVC Board ने बोला है कि Examples, Problems on Resurrection Proportion Strength इस पर बेस्ट आपकी equation बनती थी उस पर बेस्ट कुशन नहीं आएंगे But Strengths यह वाज़ा topic आपके 10 years Before CVC Board ने रिडियोज कर दिया गया था आपके exam में यह topic नहीं आएगा पहले से ही remove कर दिया गया था ठीके Strengths हो सकता है यह आपको कोई Mistake हो इसमें तो यह topic आप धियान रखें आपके book में नहीं है Clear? Now यह screenshot ले लिजे Strengths आप किसका भी Now Strengths बात करते है Coordinate Geometry की Strengths Coordinate Geometry आपकी बहुत interesting topic है Strengths लेकिन इसमें से कोई भी remove नहीं हुए है सभी topics आपको study करने है Coordination आपका नहीं हुआ है Clear? Clear? Clear Strengths Next Chapter की ओर चलते है Strengths Next है आपकी Unit 4 Geometry Strengths इसमें से आपका introduction to Euclid's Geometry Strengths सबसे जादा मुझे वालूवे Strengths परेशान होते थे और इस तरीकी कोर्शन को करने में बहुत problem होती थी इसकी theorem में आप बहुत confused होते थे तो Strengths ये full chapter आपका डिलेट कर दिया गया अब आप Tension 3 हो जाए जिससे आपका problem थी CBSC ने वो topic ही आपका remove कर दिया है ठीक है Strengths तो हो गई आपकी बल्ले बल्ले अब आगे आपके मुझे कि जिसमें आपका problem वही CBSC ने topic खदम कर दिया Now Strengths Geometry में 2nd chapter Lines and Angles Strengths ये बहुत अच्छा subject है बहुत अच्छा topic है इसे CBSC Board ने कोई आपका topic गलेट नहीं किया है इसके regarding exam में questions ज्यादा आने के chances है इसलिए आप इस topic को अच्छे से study कर लीजे Clear Strengths 3rd chapter Strengths Triangle Strengths Triangle है आपका जो 6th theorem है उसमें से 5th theorem के proof and strengths उसे related questions सब आएंगे लेकिन जो आपकी ESA वाली theorem है इसका proof आपका exam में नहीं आएगा सिर्फ इसके regarding questions आपके exam में आएंगे इसलिए इसके regarding आप questions को study कर लीजे इसका जो theorem है उसको आप कट कर दीजे Clear Strengths समझ आगया इसका भी strengths आप screenshot ले लीजे और अपनी book पर कट कर दीजे Clear कोई भी doubt हो अगर आपको strengths के topic exam में आएका कि नहीं आएगा तो strengths आप comment box में लिख दीजे कि मैं बता दीजे topic exam में आएगा कि नहीं आएगा आपको comment box में reply मिल जाएगा strengths आपके सभी doubts दूर हो जाएंगे Clear Now strengths 4th chapter Conference of Triangle and Inqualities इने triangle strengths आपका triangle वाला chapter है इसी में 7 topic आपका add किया गया है जिसकी theorem भी है और इस पर-based question भी है ठीक है strengths यह जो आपका complete chapter है R.S. अगरवाल में यह complete chapter आपका remove कर दिया गया strengths exam से ठीक है Now strengths अब आपको इस से related कोई theorem नहीं study करनी कोई examples कोई questions इस पूरे chapter पे आप cut कर दीजिये ठीक है तो यह 4 chapter आपका नहीं आने वाला है Clear समझा गया strengths Now strengths quadrilaterals strengths इस में से कोई theorem remove नहीं हुई है completely chapter आपका study करना है इस पर बेज़ कोई आने वाले हैं ठीक है strengths तो इनको आप study कर लीजीगा Clear Now strengths next topic को देखते है area of parallelograms and triangles strengths मुझे वालू में आप देखका बहुत खुश हो गए होगे कि full chapter removed strengths पूर chapter removed हो गया all topics are removed So strengths खुश हो जाए और इस पे chapter पर cut कर दीजिये कि ये chapter आपको study नहीं करना है एक्जाम में selected कोई question नहीं आने वाले strengths Clear समझ आ गया Now strengths next study करते है strengths circle student 7th chapter इसमें आता है आपका circle में लेकिन student इसमें आपकी 6th theorem ये आप study करनी है इन प्राक्टिक कर लीजे कौन-कौनs theorem आपको study करनी है and strengths ये दोनों theorem आप देख रहे है ये completely remove कर दीगा strengths आपके exam से means इनके proof आपको study नहीं करने strengths तो इन पे cut लगा दीजे आप ठीक है समझ आ गया strengths आपको कोई भी doubt हो comment box से पूछ सकते है strengths तो circle से related only 6th theorem ही आपको study करनी है Clear Now strengths आपका एक chapter आते construction का strengths इसमें से आपका topic remove किया गया है Construction of a triangle given parameter and base angle So strengths ये सभी topic आपको study करने हैं लेकिन जिस question में आपको दिया होता था ना कि ये parameter है ये base angle है इस पे based आप triangle construct कीजिए So strengths उस type के examples आपके questions exam में नहीं आएंगे तो देख लीज़े आपने questions को जिसमें आपको parameter दिया हो Base angle के base पे आपको construction कराया हुआ हो triangle को उन सभी topic पर आप cut कर दीजिए ठीके strengths Now strengths बात करते हैं हम next chapter की Strengths next chapter आपका आता है menstruation में Menstruation में strengths first chapter आपका areas of triangles and quadrilaterals So strengths area of triangle using herons formula ये तो strengths इसके पर question आपके आएंगे exam में ठीक है लेकिन strengths triangle के base पे ही आएंगे जो quadrilater के base पे herons formula के questions है त्योरम से वो कुछ भी exam में नहीं आएगा Strengths और herons formula area of triangle used करके सिर्फ उसका strengths questions आएंगे Without proof means उसका proof नहीं आएगा exam में Clear होगे strengths आपको और quadrilaterals के base पे तो कोई theorem नहीं और कोई भी question नहीं इंपे पूरा Cut कर दीजिये strengths and कुछ हो जाईए Now strengths Next topic आते है आपका surface areas and volumes of solids So strengths ये तो बहुत interesting topic है इसमें से strengths सभी topic आपके आएंगे Coid lesson नहीं है सब आपको study करने ही होंगे Clear strengths Now next chapter is strengths Next unit है unit 6 Statistics and Probability So strengths इसमें आपका first chapter आता है Presentation of data in tabular form So strengths ये आपको complete chapter study करना है इसने कोई भी topic remove नहीं हुआ है Clear strengths समझ आ गया है आपको Means tabular form जो आप construct करते थे data की वो आपको completely grouped और ungroup दोनों की बनानी है Clear Now strengths next chapter आता आपका Bal graph, Histogram and Frequency So strengths इस chapter से सिर्फ Bal graph ही आपका exam में आएगा Histogram and Frequency Polygon, Complete, Cut Strength square topic exam में नहीं आएगा इस पर आप बिलकुल cut कर दीजिए Means Bal graph वाली exercise ही exam में आएगी उससे later ही a question exam में आएगे Okay, strengths, now strengths It's a very big news Chapter 3 Mean, Median, Mod of Ungrouped Data Strength completely removed सिर्फ जो आपका Ungrouped Data है वो आपको completely Removed हो गया strengths That means इसमें से कुछ भी आपको Study नहीं करना है So strengths इससे पहले भी chapter आपका Remove हो गया और यह भी chapter removed हो That means यह तो बहुत ही बड़ी news है ठीक है तो यह आपको chapter Study नहीं करना strengths इसमें सबसे ज़ादे आपको problem होती थी Median, Mod वाले topic में ठीक है and mean method होते थे Strengths वो कुछ भी आपको Study नहीं करना है Now strengths फोर चप्टर आता है Probability Probability तो strengths और अपने आपने एक छोड़ा सा topic है 9th class में बहुत कम questions है So strengths यह complete topic आपको study करना है इस topic में कॉल भी आपका Reduction नहीं हुआ है Strengths Clear, Strengths किसी भी topic में आपको कोई doubt हो तो comment box में लिख दीचेगा और आप पूछ लीजेगा Clear strengths अगर आपको किसी भी topic में problem है तो ठीक है Now strengths I hope आपको समझ आ गया होगा All strengths आपको news बताना चाहती हूँ Important है वह आपके लिए जो भी important question based और new CBC pattern पर आपके question है और MCQs है वह आप इस channel से देख सकते हैं इस channel को subscribe कर सकते हैं और आने वाले notification भी आपको update करा दिये जाएंगे इसलिए आप इस channel को subscribe कर लीजिए जिससे आपको notification मिल सेके time to time Okay strengths I hope आपको इस समझ आया होगा इस top video को देखने के लिए strengths Thank you